साथियों, अपने इंडिया में सिर्फ दो ही प्रोसेसर ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, लगभग उन्हीं को यूज़ करते हैं, इंटेल और AMD। इंटेल की बात करें तो एक समय था जब इंटेल काफ़ी चलन में था, बहुत ज़्यादा लोग उसको पसंद करते थे। AMD उसके मुकाबले थोड़ा सा डाउन था, लेकिन जब से AMD Ryzen आया है उसने इंटेल को मात दे दी है। इंटेल को लगने लगा था कि उसको ऊपर उठने के लिए कुछ ना कुछ नया करना पड़ेगा, तो इंटेल लेके आया था जनरेशन 11 CPU, लेकिन वो भी नहीं चल पाया। एक तो उसके पूरे कोर यूज़ में नहीं आ रहे थे, दूसरा motherboard चूज़ करने में परेशानी हो रही थी। अब नया CPU लॉन्च किया है इंटेल ने ट्वेल्थ जनरेशन, जो कि 4 नवंबर 2021 को लॉन्च हो चुका है। अब इंटेल को इसी पे आस है कि यही इंटेल की साख बचा सकता है। अब कितने का प्राइस क्या है इसका, इस पे motherboard कौन सा सपोर्ट करेगा और क्या खूबियां हैं इसके अंदर, ये सारा हम जानेंगे इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Manoj kumar और आप देख रहे हैं अपना technical channel computer Guruji. CPU कैसा है, इसका प्राइस कैसा होगा, कौन सा motherboard लगेगा, ये सारा जानेंगे। सबसे पहले हम सीपीयू को जान लेते हैं। तो पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन की। आपने देखा होगा इंटेल के प्रोसेसर स्क्वायर शेप में होते थे, लेकिन अब ये आपको रेक्टेंगल शेप में देखने को मिलेंगे। इंटेल ने इसमें all new hybrid architecture provide किया है, तो इसमें कोर हाइब्रिड आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा। इंटेल की इसके साथ बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई है, क्योंकि डूबते को अब इसी का सहारा है। और ये बेस है 10 नैनोमीटर नोट पर, जो कि पहले 14 एनएम पर था। हालांकि तो इंटेल 14 एनएम से 10 एनएम पर आ चुका है। अब बात करते हैं हाइब्रिड आर्किटेक्चर की, ये क्या है और कैसे काम करता है। देखिए, हम बात करें कोर की, तो इसमें दो तरह के कोर मिलते हैं, जबकि ट्रेडिशनल प्रोसेसर में एक ही तरह के कोर मिलते थे। इसमें पी कोर और ई कोर को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है। पी कोर मतलब परफॉर्मेंस कोर और ई कोर मतलब एफिशिएंसी कोर। अब ये पी कोर और ई कोर का क्या फंडा है? देखिए, इंटेल ने नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस की है जो है इंटेल थ्रेड डायरेक्टर। इसका काम होता है कि आपका वर्कलोड किस पर डिपेंड करता है, यानी कि उस वर्क को परफॉर्मेंस कोर पे ले जाना है या एफिशिएंसी कोर पर ले जाना है। ऐसे टास्क जिनको ज़्यादा हॉर्स पावर या ज़्यादा प्रोसेसिंग की ज़रूरत है, ये उनको हैंडल करता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें बहुत ज़्यादा हॉर्स पावर की ज़रूरत है, आप कोई गेमिंग कर रहे हैं, कोई वीडियो एडिटिंग कर रहे हैं, यानी ऐसे टास्क जहां पर वर्कलोड ज़्यादा हैवी है, जहां पर ज़्यादा हॉर्स पावर की ज़रूरत है, तो इंटेल का ये थ्रेड डायरेक्टर काम करता है उस टास्क को परफॉर्मेंस कोर के ऊपर ले जाए।
और ऐसे टास्क जिनको ज़्यादा हॉर्स पावर की ज़रूरत नहीं है तो इंटेल थ्रेड डायरेक्टर काम करता है उसको एफिशिएंसी कोर पे ले जाए ताकि बैलेंस बना रहे। तो मेन रनिंग टास्क और बैकग्राउंड रनिंग टास्क को ये बहुत ही बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज करता है, जिसकी वजह से इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ऑप्टिमल निकल कर आती है। इसमें पी कोर और ई कोर दोनों में फ्रीक्वेंसी का भी फ़र्क होता है, इसको भी हम अभी समझाते हैं। ट्वेल्व जनरेशन के साथ इंटेल ने तीन प्रोसेसर लॉन्च किए हैं, core i nine twelve nine hundred K, core i seven twelve six hundred K, sorry twelve seven hundred K और core i five twelve six hundred K. तो इन तीनों को हम एक चार्ट के जरिए समझते हैं कि इनकी परफॉर्मेंस क्या क्या है। सबसे पहले core i nine twelve nine hundred K के बारे में जानते हैं। इसके अंदर आपको 16 कोर देखने को मिलेंगे, जिसमें 8 पी कोर और 8 ई कोर, 24 थ्रेड्स होते हैं। इंटेल स्मार्ट कैच 24 एमबी तक है इसके अंदर, और इसकी मैक्सिमम टर्बो जो फ्रीक्वेंसी है वो होती है अप टू 5.2 गीगाहर्ट्ज़, जो कि बहुत ज़्यादा होती है। और मैंने अभी जिक्र किया था कि पी कोर और ई कोर दोनों पे फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होती है, तो दोनों पे क्या-क्या फ्रीक्वेंसी होती है। Maximum turbo frequency P core के ऊपर होती है अप टू 5.1 गीगाहर्ट्ज़, और मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी ई कोर पे होती है अप टू 3.9 गीगाहर्ट्ज़। ये मैं बता रहा हूँ core i nine twelve nine hundred K के बारे में। इसके साथ ग्राफिक कार्ड इंटेल USD 770 लगता है। Maximum memory speed D D R five RAM अड़तालीस सौ एम टी पर सेकेंड, और डी डी आर फोर भी हम रैम के साथ यूज कर सकते हैं। Memory channel two memory channel, maximum memory capacity एक सौ अट्ठाईस जी बी की। फिर बात करते हैं core i seven twelve seven hundred के प्रोसेसर की। इसमें आपको ट्वेल्व कोर देखने को मिलेंगे, आठ पी कोर और चार ई कोर। इसमें ट्वेंटी थ्रेड्स होते हैं। इंटेल स्मार्ट कैच पच्चीस एम बी तक, मैक्सिमम टर्बो स्पीड इसकी अप टू 5.0 गीगाहर्ट्ज़। इसमें भी दोनों की फ्रिक्वेंसी अलग अलग है, पी कोर पे 4.9 गीगाहर्ट्ज़ और ई कोर पे 3.8 गीगाहर्ट्ज़। ग्राफिक्स इसके अंदर वही इंटेल USD 770, maximum memory speed इसमें डी डी आर फाइव और डी डी आर फोर भी, D D R five अड़तालीस सौ M T S and D D R four thirty two hundred M T S. Two memory channel, maximum memory capacity एक सौ अट्ठाईस जी बी की। इसके बाद आता है core i five twelve six hundred K. इसमें आपको मिलते हैं टेन कोर, छः पी कोर प्लस चार ई कोर, सिक्सटीन थ्रेड पे काम करता है। इंटेल स्मार्ट कैच इसका बीस एम बी है।
मैक्सिमम टर्बो फ्रीक्वेंसी इसकी भी 4.9 गीगाहर्ट्ज़ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है। और मैक्सिमम टर्बो पी कोर के ऊपर 3.6 और ई कोर पे 3.7 गीगाहर्ट्ज़। ग्राफिक्स कार्ड वही इंटेल UHD 770। Maximum memory speed, memory channel और maximum memory capacity same to same है। अब बात करते हैं motherboard की। इसके साथ हम motherboard कौन सा लगाएं और इनके प्राइस क्या होंगे। देखिए प्रोसेसर की बात करें तो यदि आप कोर आई फाइव लेते हैं तो ये आपको बाईस से तेईस हज़ार के करीब मिलेगा। कोर i7 की बात करें तो ये आपको लगभग अट्ठाईस से तीस के करीब मिलेगा और कोर i9 ये आपको तीस से अबाउ तैंतीस से चौंतीस हज़ार के करीब इसका प्राइस सम लगभग मैंने आपको बताया हुआ है, लेकिन कंफर्म अभी से नहीं है, लेकिन यही प्राइस मैंने सर्च किए थे, आप गूगल करके सर्च कर सकते हैं। motherboard के लिए motherboard मेरे को एक ही मिला था, Asus ROG Strix Z six ninety E, WiFi gaming, D D R five RAM, P C I five point zero slot है, four U S B type C, Intel two point five Ethernet, और इसका प्राइस आपको तीस हज़ार के करीब ये प्रोवाइड हो जाएगा। काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ इंटेल ने जो इस बार जो प्रोसेसर लॉन्च किया है वो इंटेल के लिए कंपटीशन में बने रहने के लिए एक बहुत अच्छा साबित हो सकता है। फ्रेम रेट भी बहुत अच्छे हैं, गेमिंग के मामले में ये बहुत कड़ी टक्कर देने वाला है प्रतिद्वंदियों को। तो इस परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको ये प्रोसेसर कैसा लगा और हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसे लगी, ये सारा हमको कमेंट्स में लिख के बताएं। हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।